नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से Rabbit Farming से जुड़े हुए इस यूट्यूब चैनल Rabbitry Info पे। दोस्तों, काफ़ी टाइम से कोई वीडियो नहीं थी क्योंकि मैं थोड़ा बिजी था काम में, <coughs> टाइम नहीं था तो मैं वीडियो नहीं बना पाया आप लोगों के लिए। तो दोस्तों उसी वीडियो से सिलसिले को फिर से शुरू करते हैं। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, इम्पोर्टेंट होने वाला है, और ख़ासकर उन लोगों के लिए जो कि Rabbit Farming में नए हैं या जिनके लिए जिन्हों जिन्होंने फार्म स्टार्ट किया लेकिन उनके लिए अपने फार्मिंग के उस पर सर्दी पहली बार आ रही है, मतलब वो पहली बार सर्दियाँ फेस करेंगे उनके लिए। क्योंकि आज का जो वीडियो है वो मोस्टली मैं सर्दियों को ध्यान में रख के बना रहा हूँ, क्योंकि सर्दियों में बहुत सारी छोटी छोटी दिक्कतें जो है फार्मर्स को आती है Rabbit Farming में। उनमें से क्या क्या दिक्कतें हैं, उनको कैसे सॉर्ट आउट करना है, उसी के बारे में आज बात करूँगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों सर्दियों में सबसे बड़ी समस्या आती है एक तो छोटे बच्चों में, कि बहुत सी बार क्या होता है कि फीमेल जब बच्चे देती है तो वो बच्चों को नेक्स्ट बॉक्स में ना दे के बाहर दे देती है, तो उस चीज़ का आप ध्यान रखें। नाइट के टाइम पे एक बार शाम को आप फार्म में वैसे घूमें, देखें कि कोई फीमेल है जो अपने बाल तो नहीं निकाल रही है या कुछ मुंह में लेके इधर उधर तो नहीं कर रही है, यानी कि नेक्स्ट बनाने की तैयारी तो नहीं कर रही है, उस फीमेल का ध्यान रखें। और प्रॉपरली आप 25 से 26 दिन में नेक्स्ट बॉक्स उन फीमेल को दे दें जो आप बच्चे देने वाले हों, जिनका ये टाइम बच्चे देने का नज़दीक आ रहा हो, उन सभी को <clears throat> दे दें, नेक्स्ट बॉक्स रख दें उनके केज में। इसके अलावा बहुत सारी फीमेल क्या होती है कि अपने अच्छे खासे काफ़ी बाल निकाल के एक पूरा नेक्स्ट तैयार कर लेती है, तो उनमें कोई दिक्कत नहीं आती है, उनके बच्चे अच्छे खासे रहते हैं, वो उनके मोर्टेलिटी की संभावना बहुत कम हो जाती है। बट बहुत सी बार क्या होता है, कुछ फीमेल होती है जो बच्चे देने से पहले अपने बाल नहीं निकालती है, बिना बाल निकाले वो बच्चे दे देती है, नेक्स्ट तैयार नहीं करती। तो ऐसी फीमेल का ध्यान रखने की बहुत ज़रूरत है आपको। अब उनमें से क्या कुछ फीमेल तो ऐसी होती है जो कभी भी नेक्स्ट नहीं बनाती और कभी बच्चों का ध्यान नहीं रखती, उनके बच्चे मोस्टली मर जाते हैं। तो ऐसी फीमेल को तो आप अपने ब्रीडर स्टॉक से अलग कर दें। बाकी कुछ फीमेल ऐसी भी होती है जो नेक्स्ट नहीं बनाती है, बाल नहीं निकालती, लेकिन बच्चों की अच्छी केयर करती है, उनकी लीटर साइज अच्छी होती है, पाँच छः बच्चे सात बच्चे आराम से देती है हर बार। तो ऐसी फीमेल का आप विशेष ध्यान रखें। उनके लिए आप एक सॉल्यूशन कर सकते हैं कि जो सूखी हुई घास रहती है, सॉफ्ट घास, वो लें और उनके नेक्स्ट बॉक्स में रख दें, तो उससे भी उनको थोड़ा गर्म रहेगा नेक्स्ट बॉक्स में और वो उससे नेक्स्ट तैयार कर लेगी। इसके अलावा आपको एक मार्केट में ब्लैक कलर का कॉटन मिलता है जिससे कि रजाई गद्दे बनाए जाते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ।
एक इस टाइप का कॉटन है जो आपको मार्केट में मिलेगा। ये बहुत सॉफ्ट होता है और काफ़ी गर्म भी होता है। तो ये कॉटन आप लें, मार्केट से साठ सत्तर रुपये के रेट में आपको मिल जाएगा ये पर केजी में। ये आप ला के रखें और फीमेल को जब बच्चे देने के टाइम पे आए वो नेक्स्ट बनाने की तैयारी कर, तब आप उनको दे सकते हैं। या जिन फीमेल के बाल कम हैं तो वो सर्दी के टाइम पे आप वो भी आप उनके नेक्स्ट बॉक्स में एक्स्ट्रा बाल मतलब ये कॉटन डाल दें तो उससे भी वो बच्चे बचे रहेंगे। इसके अलावा एक काम जो आपको करना है वो करना है शेड को पैक करने का, यानी कि आपका जो शेड है उसे तिरपाल से या पॉलीथीन से पूरी तरह से पैक करें, चारों तरफ उसको अच्छे से पैक कर दें, यानी कि बाहर से आने वाली कोई भी हवा डायरेक्टली आपके फार्म में नहीं जानी चाहिए। वेंटिलेशन थोड़ा बहुत रहना चाहिए, आप उसकी एक साइड को थोड़ा बहुत खुला रखें जहाँ से हवा बाहर निकलती रहे, जो इसकी गैस है वो बाहर निकलती रहे फार्म की। लेकिन फार्म का कोई भी ऐसा हिस्सा खुला ना रखे जहाँ से डायरेक्टली आपके फार्म में अंदर हवा जा रही हो, ठंडी हवाएँ अंदर जा रही हो। उससे क्या होगा कि फार्म के अंदर एकदम से ठंडी हवा जाएगी तो बच्चों को सर्दी हो जाएगी। सर्दी जुकाम होने के बाद उनको क्या निमोनिया हो जाता है। आपके फार्म पे जब पैंतीस चालीस दिन से लेकर सत्तर अस्सी दिन के जो बच्चे होते हैं उनमें क्या वायरल बहुत जल्दी आता है। और वायरल ऐसा होता है कि आपको पता नहीं चलेगा कि हाँ इसको सर्दी जुकाम है, लेकिन सडनली बच्चों की डेथ होने लग जाती है। कभी दो बच्चे चार बच्चे ऐसे करके वो डेथ आपको पर डे का दस से पंद्रह तक भी पहुँच जाती है। ये दिक्कत उस टाइम पे होती है जब एकदम से गर्मी ख़त्म होकर सर्दी शुरू होने को आती है। तो उस टाइम पे आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि सर्दियाँ शुरू होने से पहले या ठंडी हवाएँ चलने से पहले आप फार्म को पूरी तरह से पैक कर दें तिरपाल से। इसके अलावा एक मेडिसिन आती है मार्केट में एंड्रोटास के नाम से। ये मेडिसिन है, आप ठीक से देख लीजिए इसको, एंड्रोटास इसका नाम है। इसमें एंड्रोफ्लोक्सेजिन और ब्रोमेक्सिन ये दो सोल्ट इसमें आता है। आप नाम कॉपी कर लें अच्छे से, एंड्रोटास के नाम से आती है। ये मेडिसिन ला के रखें और इसको आप पानी में हर पाँच से छः दिन बाद पानी में मिलाएं या फीड में मिला के सभी को दें, तो ये आपके फार्म पे आने वाले वायरल को कवर करेगी और उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेगी। इसके अलावा प्रॉपरली ब्रीडर का आप टेम्परेचर चेक करते रहें इस टाइम पे, क्योंकि क्या होता है बहुत से बार किसी ब्रीडर को यानी फीमेल को या मेल को सर्दी हो जाती है और सर्दी होगी कब उसको निमोनिया बन जाता है, वो खाना पीना बंद कर देता है और एकदम से उसकी सडनली डेथ हो जाती है। तो उस चीज़ को मतलब इग्नोर करने के लिए आप क्या करें कि जो रेबिट आपको लगता है कि हाँ यार वो उसने खाना पीना पहले से कम कर दिया है, पानी कम पी रहा है, खा फीड कम खा रहा है, तो उसका आप टेम्परेचर चेक करें। टेम्परेचर अगर हंड्रेड से वन जीरो फोर के अंडर में आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर उससे अप डाउन है तो उसको फीवर या निमोनिया हो सकता है, तो उसका ट्रीटमेंट आप करें। पेनिसिलिन का इंजेक्शन मार्केट में मिल जाता है, वो आप दें। <clears throat> इसके अलावा अभी सर्दियों के टाइम पे नीचे गीला ना होने दें, फार्म के अंदर गीला रहेगा तो उससे क्या होता है फार्म ठंडा रहता है। तो कोशिश करें कि कम से कम गीला हो, फार्म के अंदर चूने सूखे चूने का छिड़काव करते रहें टाइम टू टाइम, साफ़ सफाई रेगुलर करते रहें।
इसके अलावा फार्म की पैकिंग की तो मैंने आपको बता ही दिया, बहुत अच्छे से पैकिंग करें। अगर आपके ऊपर टीन शेड है, अगर शेड जो आपने बनाया उसके ऊपर अगर लोहे का टीन वाला अगर चद, सीमेंट मतलब सीमेंट चादर होती है एक और लोहे की टीन वाली टीन चादर होती है, अगर आपने लोहे की टीन वाली चादर लगाई हुई है तो कोशिश करें उसको ऊपर से किसी चीज़ से कवर कर दें ताकि वो कम से कम ठंडा हो। इसके अलावा जैसे आपके यहाँ टेम्परेचर अगर 10-12 डिग्री से कम जाता है उस टाइम पे आप इसमें बल्ब जला सकते हैं। सौ सौ वाट का होता है, हंड्रेड वाट या टू हंड्रेड वाट के बल्ब जला दें, उससे थोड़ी गर्मी आपके फार्म पे हो जाएगी। दो या तीन हेलोजन यूज कर सकते हैं आप, 500 वाट का हेलोजन यूज करें, उससे भी थोड़ी फार्म के अंदर गर्मी हो जाएगी। कोशिश करें वो केस से एक डेढ़ फीट ऊपर रहे और उनको एक सीरीज में आप लगा दें, उससे भी फार्म के अंदर गर्मी हो जाएगी। इसके अलावा एक प्रॉपरली आप फीड में हर पाँच से छः दिन के गैप में लहसुन का पेस्ट ऐड करते रहें। लहसुन को अच्छी तरह से छील के दो डेढ़ सौ, दो सौ ग्राम लहसुन ले, उसका बढ़िया बारीक पेस्ट बना ले, मिक्सी में ग्राइंड करके, ग्राइंडर वगैरह में ग्राइंड करके अच्छा बारीक पेस्ट बनाए, उसको पानी में घोल के और फीड के अंदर मिला दें। यानी कि आप जो फीड हल्का सा मॉइस्चर बना के दे रहे हैं अगर जानवरों को, तो उसमें आप लहसुन का पेस्ट जो है वो ऐड कर लें, उसमें थोड़ा अदरक भी आप डाल सकते हैं चालीस पचास ग्राम। इसके अलावा सर्दी सर्दी के दो तीन महीने अगर आप फीड में गुड़ का पानी मिला के दे रहे हैं, अगर जिसे मोलेसिस भी बोलते हैं या गुड़ बोल दो, बोल दीजिए आप, वैसे तो ये आपको रेगुलर रखना चाहिए, पर फिर भी अगर आप सर्दी सर्दी अगर गुड़ की मात्रा अगर फीड में अच्छी खासी दे रहे हैं, दो सौ, सौ, दो सौ ग्राम अगर डेली का सारे अगर आपके पास ब्रीडर हैं उनमें अगर यूज कर रहे हैं आप सौ डेढ़ सौ रेबिट के लिए, कम से कम अगर आपके पास बच्चे वगैरह मिला के चार सौ पाँच सौ लगभग अगर रेबिट हैं जो फीड पे हैं, तो उनके करीबन आप तीन सौ चार सौ ग्राम गुड़ का पेस्ट जो है आप दें। अगर डेली दे सके तो डेली, वरना एक दिन छोड़ के एक दिन आप गुड़ का पानी उस फीड में मिला के दें। तो ये थी सर्दी से रिलेटेड एक अपडेट। इसके अलावा अगर कोई भी आपको और इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए rabbit farming से जुड़ी हुई तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। व्हाट्सअप पे मेरा नंबर है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि सर्दियों में सावधानी ज़्यादा बरतें छोटे बच्चों को लेके, खास करके जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं उनको लेके। इसके अलावा आपके पास जो पैंतीस चालीस दिन के बच्चे होते हैं उनको लेके थोड़ी सावधानी बरतें, क्योंकि उनमें मोर्टेलिटी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं इस टाइम पे। फार्म की पैकिंग अच्छे से करें और साफ़ सफाई का ध्यान रखें, फार्म के अंदर चूने का छिड़काव रेगुलर करें। सर्दी के सर्दी से रिलेटेड ये सावधानी थी। इसके अलावा अगर बाकी आप मुझे कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं कि अगर कोई और नई इन्फॉर्मेशन चाहिए, अब मुझे नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनानी चाहिए, उसके लिए आप मुझे कमेंट करें। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि आपको नई से नई अपडेट का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करें। Thank you.